नमस्कार दोस्तों, मेंटर फुलुएंट यूटूब चैनल पर भगवत गीता की साइकलोजी पर एक अभूत पूर्व व्याख्या, मैं गीता हूं, दीप तिर्वेदी, पुस्तक के हिंदी ओडियो बुक समरी में आपका स्वागत है, एपीसोड दस, अध्याय नौव, क्रि ऐसे तो मैंने अर्जुन को समझा ही दिया था कि तू सन्युक्तता का एहसास अपने जहन में बनाए रखते हुए यह यूद कर, इस तरह यूद करने से तू मुझ परमात्मा को उपलब्ध हो जाएगा, फिर तो उसे यूद करने हे तू खड़ा हो ही जाना चाहिए था, ल मैं तरीके से समझाने के अलावा उपाएं ही क्या बचा था, अतह मैंने अपनी बात जारी रखते हुए कहा कि सून अर्जुन, मैं उस गोपनिये ज्यान को तुझे फिर भली भाती समझा कर कहूंगा, जिसे पाकर तू दुख रुपी संसार से हमेशा के लिए तर जाएगा विज्यान से भरपूर यह ग्यान समस्त विद्याओं का राजा है, इस ग्यान को विज्यान कहते ही इसलिए है कि यह नियम बद है और इसलिए इसके पालन के आलावा मनुस के पास अन्य कोई विकल्प ही नहीं है, यह ना सिर्फ अपने में बड़ा ही आसान है बलकि साथ ही यह हाथों हाथ फल देने वाला भी है, इस पर अमल करते ही मनुस का दुख रुपी संसार से तक्षन उधार हो जाता है, क्योंकि सत में ऐसा नहीं है कि कर्म आज करो वह फल कल मिले, कल के फल की बात अधर्म की दुनिया में करी जाती है, कोड़े आसरे अस्वासनों को कल की अवस्यक्ता है, सत्य को नहीं, अतह तु इस महान ग्यान को समझ कर तत्चन अपने तमाम वरतमान कस्टों से मुक्त हो जा, हे अर्जुन एक मुझ पर निराकार, हे अर्जुन एक मुझ निराकार पर मात्मा से, यह संपुर्ण जगत चारों ओर एक संकल्प के अधार पर फ चारों ओर छाय होने के बावजूद ना तो कुछ मेरे में इस्तित है और ना मैं किसी में इस्तित हूँ, यही कारण है कि युगों से मनुसे मेरे बावत भरमित है, कभी वह सोचता है कि मैं कहीं दूर हूँ, तो कभी सोचता है कि मैं भीतर हूँ, लेकिन वह यह नहीं समझ पता कि मैं सब और होते हुए भी कहीं नहीं हूँ इसलिए मुझे पाने या खोने की बात करना ही बेईमानी है क्योंकि मैं हर वक्त हर जगह पर हूँ भी और नहीं भी बस मेरी इस रहश्य मैं लिला का अनुभाव करना ही एक मात्र सच्चा ग्यान है तु ऐसा समझ की एक साथ दो जगत अस्तित्व में है और यह दोनों जगत पूर्णतह भिन है एक वह जगत है जिसे बार-बार मैं अपनी योग माया से रश्ता हूँ और फिर बार-बार उस जगत को मैं अपने में लीन भी कर लेता हूँ वहीं दूसरी ओर एक मेरा जगत है जिसकी न उत्पत्ती है और न जिसका विनास ही है इसी बात को मनुस्यों के संदर्व में कहूं तो ऐसा समझ की मनुस्य के जीवन में दो तरह के विस्तार हैं एक मैं के बल पर किया गया विस्तार तथा एक परमात्मा की संदर्व के भाव से किया गया विस्तार और जिस मनुस्य के जीवन में जितना मैं मेरे या मेरा का विस्तार है उसके इस तरह के किसी भी विस्तार में मैं यानि परमात्मा नहीं हूँ उसने अपना वह विस्तार मेरा धर्म या मेरा इस्वर के नाम पर ही क्यों न किया हो परन्तु उसमें भी मैं नहीं ही हूँ यहां एक बात और समझ ले अर्जुन कि मनुस्य में मैं के इर्दगीर्द घुम रहे इन सारे कर्मों के अधार पर मैं परमात्मा उन्हें बार-बार रचता हूँ वहीं एक दूसरे परकार के मनुस्य भी होते हैं जो तमाम परकार की आसकती से मुक्त हो चुके होते हैं उनके पूरे जगत का विस्तार और कारन होता है उनके ऐसे किसी भी विस्तार में मैं का भाव नदारद होता है और यही कारन है कि उनके ऐसे हर विस्तार में मैं परमात्म हमेशा उपस्तित रहता हूँ अतह तु यू समझ कि दो तरह के मनुष्य संसार में हैं एक वे जिनके किसी विस्तार में मैं नहीं हूँ और दूसरे वे जिनके हर कर्म तथा हर विस्तार में मैं हूँ सवाल सिर्फ मेरे होने या नहीं होने कहीं है यदि मैं नहीं हूँ तो मैं उस मनुष्य के धर्म ध्यान वपूजा पाठ में भी नहीं हूँ और मैं हूँ तो फिर उस मनुष्य के छल कपट करने से लेकर युद करने तक मैं भी हूँ यानि मेरा होना और नहीं होना दोनों एक साथ नहीं हो सकता है सो सवाल तेरे युद करने या युद से भागने का नहीं है बलकि सवाल तेरे कर्मों में मेरे होने या नो होने का है अतह तू तेरे हर कर्म में मुझे सामिल कर ले तो तेरे लिए यूद में भी चारो और परमात्मा ही परमात्मा रह जाएगा और नहीं तो तू यूद करे या भागे उसमें मेरा कही नामो निसान नहीं होगा तो यूद करेगा तो कर्मों से बंदेगा परमात्मा यूद करेगा तो कर्मों से नहीं बंदेगा अतह इतना समझ की यह दोनों दुनिया ही अलग है एक अहंकार की तथा एक परमात्मा की और अहंकार की दुनिया से कहे गए सास्त्रों में भी परमात्मा का नामों निसान नह ही हैं यहां इतना और समझ ले अर्जुन कि मनुस्य के लिए यह दोनों उसकी मनोदसा है मनुस्य की इस मनोदसा में परमात्मा वह अहंकार एक साथ नहीं रह सकते अतह तु अपना मैं रूपी अहंकार अपने भीतर के परमात्मा को समर्पित कर दे इससे तेरे सारे वर्तमान भरम तक्षण मिट जाएंगे अर्जुन मनुस्य के भीतर इस्तित मेरे इस परमात्मिय परम भाव को न जानने वाले मुर्ख मनुष्य मुझे सरीर धारन करने वाला साधारन मनुस्य समझते हैं वे यह समझते ही नहीं कि इस परम भाव को प्राप्त हुआ मैं सिर्फ संसार के उधार है तू मनुष्य रूप में विचरित हूँ या विचरता हूँ मुझे परमात्मा का अपने नाम सरीर या कर्मों से कुछ भी लेना देना नहीं है तू मुझे मेरे नाम या सरीर में मत खोज तू मेरे परम भाव पर दिरिष्टी घुमा तू अपने भीतर इस्थित परमात्मिये परम भाव को जगा कर मुझे पहचान क्योंकि हे अर्जुन जो इस महान इस्वर को सरीर धारी समझते हैं वे रक्षसी और मोहिनी परकिर्ती कोहीं धारन किये रहते हैं और इस कारण वे इस सरीर रुपी इस्वर से हजारों व्यर्थ की आसा करते हैं और अधिकांस सास्त्र ऐसी ही व्यर्थ की आसाएं जगाने वाले हैं फिर उन व्यर्थ के ग्यान से भरे सास्त्रों के मोह जाल्म से उभरी आसाओं की पूर्ती के लिए वे मनुस्य हजारों व्यर्थ के कर्म करते हैं और इसी में उनका जिवन पूरा हो जाता है लेकिन कोई सच्चा ग्यान ना तो कभी जूठी आसाएं जगाता है और ना ही मनुश्यों को व्यर्थ के कर्मों में लगाता है सच्चा ग्यान कोड़े आसरे अस्वासन नहीं देता बलकि सीधे भीतर के परमात्मी परमभाव को जगाने को कहता है और अपने परमभाव को जगाने में लगे दैवी परकिर्ती के लोग कभी मुझ महान इस्वार को सरीर की सीमाव में कैद करके नहीं रखते हैं वे मुझ महान परमात्मा को अपने भीतर के परमभाव में खोजते हैं वे दीन रात उस परमभाव की ही चर्चा करते हैं उसका ही किर्तन करते हैं और उसे बार-बार प्रनाम कर उसकी अनन्य प्रेम से उपासना करते हैं वहीं दैवी परकिर्ती के कुछ अन्य लोग मुझ परमात्मा को विराठ स्वरूप मानते हैं वे चारो और मैं परमेस्वर ही मौजूद हूँ ऐसा मानते हैं और ये दोनों सही है क्योंकि जिसके भीतर परमात्मा है उसके लिए चारो और भी परमात्मा ही है यह तो जिसके भीतर अहंकार है उसे ही चारो ओर भेद नजर आते हैं अतह तु दैवी परकीर्ती से मुझ परमेशवर की उपासना कर या तु मुझे अपने भीतर का परमभाव जान ले या फिर तु इस यूद सहित सब में वही मौजूद है ऐसा मान ले परन्तु परमात्मा को मुझ में या दूसरों के सरीर में देखने या खोजने वाली असूरी परविर्ती को त्याग दे उसी के कारण तु स्वर्ग नर्क तथा पाप पूर्ण जैसी हजारों व्यर्थ की आसाए पाल रहा है और फिर उनकी पूर्ती है तु यूद से भागने का व्यर्थ का कर्म करने की जिद कर रहा है लेकिन यदि सबके भीतर का परमभाव ही परमात्मा है या फिर जिसके लिए चारों ओर सबकुछ परमात्मा है उसे किसी भी परकार की आसा में कोई कर्म करने की अवस्यक्ता ही कहां रह जाती है अर्जुन ऐसा समझ की दैवी परकिर्ती में भी दो परकार के मनुष्य होते हैं एक अंतर मुखी तथा दूसरे बहिर मुखी अंतर मुखी व्यक्ति के लिए परमात्मा को अपने भीतर के परम भाव में खोजना बहतर है और बहिर मुखी व्यक्ति के लिए चारों और सबक कुछ पर मात्मा है यह एहसास करना असान है क्योंकि तू बहिर मुखी है अता मेरे लिए चारों और सब कुछ पर मात्मा है यह समझना ज्यादा असान है और जब सब कुछ पर मात्मा है तो सब तेरे एग में नहीं ऐसा भी नहीं मान सकते फिर एक वस्तु में है तथा एक में नहीं यह कहना ही गलत हो जाता है और तू इस समय यही कोशिस कर रहा है तू मान रहा है कि सन्यास में परमात्मा है तथा यूद में नहीं है यह नहीं न अर्जुन ऐसा नहीं है मैं परमात्मा हर यग की तमाम किरियाओं वह सामागरी में मौझूद हूँ मैं तमाम वेदों में मौझूद हूँ इस संपूर्ण जगत का धारन फोशन करने वाला भी मैं ही हूँ तथा उनका माता पिताव पितामा भी मैं ही हूँ प्रंतु किसी भी परकार की कामणाओं तथा उसकी पूर्ती के पर्यासों में भी मैं नहीं हूँ जो कामना से प्रेरित होकर यग वगेरा करते हैं फिर चाहे वह कामना स्वर्ग की ही क्यों न हो वे मुझे न प्राप्त होकर अवा गमन को प्राप्त होते हैं क्योंकि वे इस्वर को पूरा का पूरा पाने की जगह उसे टुकरे टुकरे में चाहते हैं तू भी यही कर रहा है चारो और व्याप्त परमात्मा को पाने की चाहर करने की वजाए उसे टुकरे टुकरे में चाह रहा है तू स्वर्ग भी चाह रहा है तथा राज भी तू जा पस्तमा समझ की ऐसा आधहा ओधुरा चाहने से तु मुझ पर औल्यक्षि प्राप्त नहीं होगा बल्की आवाः गमन को प्राप्त होगा। बार बार इस मिर्तियू लोक में आएगा अतह बहिर मुखी व्यक्ति को भी मुझ परमात्मा को विना किसी भेद के पूरा का पूरा चाहना पड़ेगा और जो पूरा चाहते हैं वे कभी किसी वस्तु व्यक्ति या कर्म से इनकार नहीं करते क्योंकि जब सब कुछ परमात्मा है तो इनकार करे किस से अतह तु भी यूद को परमात्मा की एक लीला मान कर उसे गले से लगा ले यदि किसी कारण तुझे ऐसा लगता है कि तु अंतरमुखी है तथा तेरे लिए परमात्मा को चारो ओर की वजाए भीतर खोजना आसान है तो वह मार्ग भी मुझे से सून अंतरमुखी लोग निरंतर बिना किसी कामना के अपनी अंतरात्मा को समर्पित होते हैं वे यह मानकर ही चलते हैं कि मेरे भीतर परमात्मा है तो सब के भीतर भी वही है वे यह मानकर ही चलते हैं कि जैसे मेरे भीतर परमात्मिय भाव हैं वैसे ही जगत के कन कन में परमात्मिय भाव मौजूद हैं अतर वे भी किसी बात के लिए कभी भेद नहीं करते हैं वे कभी कमनाओं से भर कर टुकरे टुकरे में देवताओं का पूजन नहीं करते हैं कैमकि अलग से किसी देवता की पूजा करना यही दर्साता है कि एक उसे छोड अन्य में परमात्मिय भाव नहीं अतह अलग से किसी ऐसे देवता का पूजन भी औविधी पूर्वक का पूजन है यह भी परमात्मा में भेद करना है इसलिए ऐसे लोग भी बार-बार पुनरजरम को प्राप्त होते हैं अतह तु भीतर के परमात्मिय भाव को जानना चाहता है तो भी तुझे तमाम भेद तो छोड़ने ही होंगे तमाम कमनाओं से मुक्ति तो तुझे फिर भी पानी ही होगी क्योंकि अपने भीतर परमात्मिय भाव है तो सब के भीतर परमात्मिय भाव है ही ऐसे में भेद किस से वह कामना किस की अतह तु चाहे परमात्मा को अपने भीतर बाहर खोज या चारो और खोज परन्तु जहां खोज वहां पूरा खोज यह विश्वास जान की मुझे पूरा का पूरा खोजने वालों का कभी पुनर जनम नहीं होता अर्जुन मनुस जनम कर्म का नाम है और कर्म करने पर पाना व खोना लगा ही रहता है लेकिन जब सब कुछ परमात्मा है तो यह सब पाना खोना भी परमात्मा का ही हुआ और जो ऐसा मानकर ही जीता चला जाता है वह एक वही मेरा सच्चा भक्त है जो अपने सारे कर्म मुझे एक परमात्मा को समर्पित कर देता है वही मेरा प्रिये है और ऐसा प्रिये मुझे प्रेम से पत्र पुस्प या फल भी अर्पित करे तो भी मैं उसे गरहन कर लेता हू उसके तो मैं युद्ध से लेकर छल कपट भी गरहन कर लेता हूँ अतह तु भी जो कुछ कर्म करता है जो कुछ भी खाता है जो कुछ तप यादान करता है सब मुझे अरपित कर दे अपने लिए कुछ भी मत कर सब कुछ मेरे लिए कर जो कोई अपने समस्त कर्म मुझे अरपित कर देता है वह हमेशा के लिए कर्मों के बंधन से छूट जाता है प्रन्तु हवन हो या पूजा जो अपने लिए करता है वह कर्मों से बंधता चला जाता है तु अपने लिए भागना चाह रहा है और मैं कह कि तुपरमात्मा के लिए यूद कर अरजुन मैं तो सब में संभाव से व्याप्त हूँ मेरा न कोई प्रिय है और न कोई अप्रिय इस तुम से लगाव उद प्रवत्रवों से वखित है सवाल मेरा है है नहीं सवाल तुम लोगों का है जो कोई मेरे लिए कर्म करेगा उसे मैं परत्यक्ष्ट उपलब्ध हो जाऊंगा अत्व तेरे हीत में है कि तू मेरे लिए कर्म कर इससे मैं तुझे उपलब्ध हो जाऊंगा और एक बार जिसे मैं उपलब्ध हो गया उसे फिर अन्य कोई चिंता करने की जरूरत ही नहीं अर्जुन तू समझ क्यों नहीं रहा है तेरे रत के सार्थी होने से मैं तेरे साथ नहीं हो जाऊंगा तू अपने तमाम कर्म मुझे समर्पित करेगा तो मैं साथ होऊंगा लेकिन दुर्भाग से तू मेरे साथ का महत्व ही नहीं समझ पा रहा है तू क्या बड़े बड़े ग्यानी इसका महत्व नहीं समझ रहे हैं वरना यहां हर कोई सारे कर्म मुझे समर्पित कर चैन की वन्सी न बजा रहा होता परंतु तू ऐसा कर तू यह युद रूपी कर्म मुझे समर्पित कर दे मैं ही प्राप्त करने योग परम धाम हूँ मैं ही सब का स्वामी हूँ मैं ही उत्पति तथा परलाय का परम कारन हूँ सुर्ज रूप से तपता भी मैं ही हूँ वह वर्षा रूप से बरस्ता भी मैं ही हूँ अर्जुन मुझे कर्म समर्पित कर देना तो वह जादू है कि इससे तमाम पूराने कर्म भी छन भर में भस्म हो जाते हैं दुराचारी से दुराचारी भी यदि एक बार मुझे कर्म समर्पित कर देता है तो वह तक्षन धर्मात्मा हो जाता है एक बार निश्चय पुर्वक कर्म मुझे समर्पित कर देने पर तमाम पूराने पापों से मनुस्त का तुरंत छुटकारा हो जाता है सो मेरी बाते सुन कर यदि तू ऐसा सोच रहा है कि मैं इतने समय से फलों की लालसा में कर्म किये जा रहा हूँ आज कुछ बदल भी दिया तो क्या होगा तो मेरा विश्वास जान ले कि उससे सब कुछ तक्छन बदल जाएगा तू यदि इस समय यह युद रूपी कर्म मुझे समर्पित कर देगा तो तेरे सारे पुराने कर्म भास्म हो जाएगे तथा तक्छन तू मुझे प्राप्थ हो जाएगा अतह तुझे या किसी को भी कल या किसी कल क्या किया था यह सोचने की जरूरत ही नहीं है बीत गई सो बात गई महत्व इस पल का है महत्व इस पल की ये जा रहे कर्म का है एक बार वह मुझे समर्पित कर दिया कि व्यक्ति हाथो हाथ धर्मात्मा हो गया यह बीते कल की तथा आने वाले कल की बातें तो स्वार्थीव औग्यानी लोग करते हैं निस्वार्थ भाव से परमात्मा के ध्यान में लगे ग्यानी लोग तो इस पल की बात करते हैं और इस पल तेरे सामने टाला नौ जा सके ऐसा युद मुह फारे खड़ा है और उस सत्त्त की राह में तथा परमात्मा के मौर्ग में कभी देर नहीं होती वहां तो जब जागो तब ´सवेत हो जाता है है अरफ़्ण कर्म का परमात्मा को यह समर्पन एक जादू है इसमेν धरमात्मा और पापी का कोई भेयेद नहीं, इसमें कर्मों का भी भेद नहीं, दान का समर्पन स्विकार है तथा यूद का नहीं, ऐसा भी नहीं है, कर्मों के इस समर्पन में जात या लिंग का भी भेद नहीं है, ऐसा नहीं है कि पुरुस के कर्म स्विकार हैं तथा इस्त्री के नहीं, धर्मात्मा के स्विकार हैं तथ तथा पाप योनी चंडाल के नहीं मैं परमात्मा को सद्धेव सबके लिए संभाव में ही इस्थित रहता हूं यह सारे भ्रह्म अग्यान से भरे सास्त्र फैलाते हैं अतर तु यह मत मान की तु सन्यास लेकर हवन करेगा तो ही तेरा वहकर मैं स्विकारूंगा नहीं तु छतरिये बनकर मेरे लिए यूद भी करेगा तो भी मैं उसे उतने ही प्रेम से स्विकारूंगा अतही अर्जुन तु चाहे तो मुझ परमात्मा को अपनी अंतरात्मा में खोज और चाहे तो उसे चारो और व्याप्त मेरे विराथ स्वरूप में खोज प्रन्तु खोज तु हर हाल में मुझ में मन वाला हो मेरा भक्त बन मेरा पूजन कर और मुझे प्रनाम कर मुझे चाहे जिस तरीके से हो पूरा का पूरा स्विकार कर इस परकार पूरी तरह से अपनी अंतरात्मा को समर्पित हो कर तु मेरे विराथ स्वरूप को प्राप्त हो जाएगा सो उट वह उसकी आवाज पर मेरे लिए यूद कर प्रैक्टिकल अप्लिकेशन चौदा इस अध्याय की परमुख विशेस्ता क्रिश्न का उनकी सरन आने है तूपु कारना है सवाल इतना ही है कि अर्जुन इस समय भरामित चिंतित वदुखी है और उससे भी बड़ा मसला यह है कि आप भी भरामित चिंतित वदुखी है और यही गलत है इस जगत में बाकी कुछ गलत है भी नहीं गलत यही है कि हम में मीरा की मस्ती नहीं है कबीर का भुलापन नहीं है तथा कृष्न की प्रग्या नहीं है और इसी कारण सभी दुखी है और सबके कस्ट निवारन हेतु ही क्रिश्न कह रहे हैं कि जब तक कोई मेरी संपूर्ण सरनागती नहीं स्विकारेगा वह कस्ट में रहेगा ही और क्रिश्न क्या है तो उस बाबत क्रिश्न कह ही चुके हैं कि मैं सबका आत्मा हूँ यानि जितने जिवित हैं उन सबका सामुहिक हित क्रिश्न है और क्रिश्न इस अध्याय में अरजुन को समझा रहे हैं कि तू तेरे लिए कर्म कर रहा है उसके वाजाए मेरे लिए कर्म क और तमाम संकटों से मुक्त होने का यही एक उपाय है बाकी सारे पाप पुनवा अच्छे बुरे विकार की बाते हैं क्रिश्न कह रहे हैं कि अर्जुन यदि तु अपने लिए सन्यास लेगा तो मैं उसे नहीं स्विकारूंगा लेकिन यदि तु मेरे लिए यानि सब की रक् के भले की सोचना यही मेरी पूजा है इसके अलावा की सारी बातों को तु बखवास जान अब हर कर्म में जगत का भला तो नहीं हो सकता है सो जब जो वह जितने सामने हो उनके भले की सोचना सरनागती है पांच लोग हो तथा चार का फायदा वह मेरा नुक्सान हो रहा हो तो ऐसे में चार के भाले की सोचना पर्मात्मा की सर्नगती है और क्रिष्न की लीला देखो इस समय उनके सामने अरजुन वो दुर्योधन दोनों है तथा वे दोनों के भाले की सोच रहे हैं अरजुन को वरतमान भ्रमित अवस्था से निकालने हे तू गीता सुना रहे हैं तथा वहीं दूसरी ओर दुर्योधन के जुल्मों पर लगाम लगाना चाह रहे हैं और इसमें भालाई दुर्योधन की ही है ताकि वह इस पाप परविर्ती वाले जीवन से छुटकारा पाए और नए जन्म में नई शुरुवात करे सर्व हीत के मामले में क्रिष्ण जितना परफेक्शन कभी किसी का नहीं रहा और क्रिष्ण को पूरा समझना चाहते हो तो मेरे द्वरा लिखित उनकी बायोग्राफी मैं क्रिष्ण हूँ पढ़े क्रिष्ण के सारे क्यों वह कैसे पकर में आ जाएंगे होगा अभी तो परमुख बात या कि जो वह जीतने सामने हो सब के भले की सोचो और अपने को हर जगह से पूरी तरह हटालो अपनी जगह सब को समालो हो गई सर्नागती फिर आपका जीना मरना सब परमात्मा का हो जाएगा सो चलो अगले पेज पर दिया गया चार्ट भर कर सर्नागती की ओर कदम बढ़ाना सुरू करो मुझे मिला मेरा फायदा की जगह उसे यानी परमात्मा को मिला तथा परमात्मा का फायदा ऐसा कह सको ऐसे दस वरे कर्म करो तथा जब भी ऐसे स्रिष्ट कर्म करो उन्हें विस्तार से लिखो कूल जमा दस कार्ज की परमात्मा के लिए करने को कह रहा हूँ सो यह चाट महीने भर में भरो भर ही जाना चाहिए क्योंकि आपको धीरे धीरे कर अपने सारे कार्ज परमात्मा हेतू करना है मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में तब तक अपना धेर सारा ख्याल रखिए लाइफ को इंजवाय किजिए मस्त रहिए आपका किम्ती समय देने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद